Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। दोस्तों, अभी हाल ही में एक विषय चर्चा में रहा है और वो विषय है रोड रेज क्या है। ठीक है, तो आज हम एक छोटे से वीडियो में यही जानने का प्रयास करेंगे कि व्हाट इज रोड रेज। अभी हाल ही में नवजोत सिंह सिद्धू को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक साल की सजा सुनाई है और जब से ये सजा सुनाई गई है तभी से ये टॉपिक का मुद्दा बना हुआ है कि रोड रेज आखिर होता क्या है, क्या होता है रोड रेज जिसके कारण उन्हें सजा सुनाई गई है। तो दोस्तों हुआ क्या है, सबसे पहले ये जानते हैं कि ये जो मुद्दा है आखिर ये आया कहाँ से है, ये चर्चा का विषय कैसे बना। तो रोड रेज के चौंतीस साल पुराने मामले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने पंजाब कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू को एक साल की सजा सुनाई है। मामला था उन्नीस सौ अट्ठासी का। पंजाब में एक रोड रेज की घटना होती है जिसमें नवजोत सिंह सिद्धू और उनके एक साथी थे, उनके साथ ये घटना होती है और नवजोत सिंह सिद्धू जो है वो एक बुजुर्ग को मुक्का मार देते हैं जिसके कारण उस बुजुर्ग की मौत हो जाती है। ठीक है दोस्तों, इसी मामले में अभी हाल ही में चौंतीस साल पुराने इस मामले में नवजोत सिंह सिद्धू को एक साल की सजा सुनाई गई है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने पहले सिद्धू को गैर इरादतन हत्या में बरी कर दिया था और एक हजार रुपए का जुर्माना लगाया था, लेकिन इस मामले में रिव्यू पिटीशन लगाई गई थी, यानी सुप्रीम कोर्ट ने पहले इसे गैर इरादतन हत्या में बरी कर दिया था और एक हजार का जुर्माना लगाया गया था, लेकिन जिस बुजुर्ग की मौत हुई थी उसके परिवार वालों ने फिर से रिव्यू पिटीशन लगाई, फिर से उस पर सुनवाई हुई और फिर सुप्रीम कोर्ट ने सिद्धू को एक साल की सजा सुनाई है। तो ये है हाल ही में चर्चा में रहा मुद्दा। चलिए फ्रेंड्स, अब हम जानते हैं कि ये रोड रेज होता क्या है। तो रोड रेज का मतलब होता है गाड़ी का जो ड्राइवर होता है उसका आक्रामक होना, जबरदस्ती करना और गुस्से से भरा व्यवहार करना। यानी सड़क पर कोई ड्राइवर है और वो बहुत आक्रामक है, जबरदस्ती कर रहा है या गुस्से से भरा व्यवहार कर रहा है, तो इसे ही हम रोड रेज बोलते हैं। रोड रेज की वजह से कोई व्यक्ति जबरदस्ती करता है, एग्रेसिव ड्राइविंग भी करता है। ठीक है दोस्तों, रोड रेज में व्यक्ति करता क्या है, ध्यान से सुनिएगा, असभ्य व्यवहार करता है। ठीक है, तो असभ्य व्यवहार जो है वो रोड रेज के अंतर्गत आता है। आप रोड पर जा रहे हैं, असभ्य व्यवहार कर रहे हैं, तो वो रोड रेज के अंतर्गत आता है। किसी का अपमान कर देना, चिल्लाना, यानी अपनी गाड़ी में बैठे हुए हैं, सामने वाले को चिल्ला रहे हैं, तो ये भी रोड रेज का मामला ही होता है। किसी को धमकी देना, मारपीट करना, या जो अन्य ड्राइवर हैं उनको या पैदल चलने वालों को या साइकिल पर चलने वालों को डराना धमकाना, ठीक है। तो ये सब जो है वो क्या कहलाता है? Road Rage कहलाता है। तो आप समझ गए होंगे कि आखिर Road-Rage होता क्या है, ठीक है। भारत में इसको लेकर के क्या कानून है, चलिए इसको हम जान लेते हैं। भारत में पिछले कुछ वर्षों में Road-Rage की जो घटनाएं हैं उनमें काफी बढ़ोतरी हुई है, यानी Road-Rage की घटनाएं लगातार बढ़ रही हैं। लेकिन भारतीय कानून के तहत अब भी Road-Rage दंडनीय अपराध नहीं है, यानी दोस्तों Road-Rage को दंडनीय अपराध नहीं माना गया है अभी भी। मार्च 2021 में एक मामला आया था जिसमें केरल हाईकोर्ट ने सुनवाई की थी और केरल हाईकोर्ट ने कहा था कि जो Road-Rage है उसके बढ़ते मामलों को देखते हुए उसे दंडनीय अपराध बनाना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये केरल हाईकोर्ट ने टिप्पणी की थी। हमारे देश के परिवहन मंत्री हैं नितिन गडकरी, तो उनके मुताबिक 2021 में देश में Road-Rage और रेस ड्राइविंग के 2.15 लाख मामले आए, यानी 2,15,000 मामले आए हैं एक साल के अंदर। तो दोस्तों ये है हमारी सच्चाई और आशा करते हैं कि आप Road-Rage समझ गए होंगे कि Road-Rage क्या होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर दें और दोस्तों को शेयर जरूर करें जिससे आप Studykar को सपोर्ट कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।